हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। और आप सब देख सकते हैं मैं और सिद्धार्थ जो है आ गई हूँ अभी shopping करने। <laughs> shopping तो नहीं बोल सकते, बस सिद्धार्थ का एक जोड़ा स्लीपर टाइप का कुछ लेना है, जिसके लिए मैं दुकान अभी आई हूँ। जहाँ पर रहती हूँ वहीं पर सामने ही है। तो मैं और सिद्धार्थ अकेले ही आई थी, थोड़ा दूरी पे तो पैदल आ गई थी हम लोग। और अभी देखिए दुकान में ना देख रहे थे सब तरह का, बहुत सारा का चप्पल था यहाँ पे, जूता, स्लीपर बहुत अच्छा अच्छा डिज़ाइन का भी था, लेकिन वही सिद्धार्थ का तो अभी कुछ पता नहीं। ये देखिए ये वाला जो हवाई चप्पल टाइप का है एक जोड़ा, ये पसंद आया था मुझे। और ये सिद्धार्थ को इतना ज़्यादा पसंद आया था कि वो शुरू से लास्ट तक ये वाला पकड़ कर ही रखा था। और यहाँ पर ना जैसे कि मैं <laughs> देख रही थी अभी तो थोड़ा थोड़ा मतलब सिद्धार्थ आ भी नहीं सकेगा चप्पल जो है चलाने, क्योंकि फिर इससे ना ये खोलने जो आ जाएगा ना तो वो फटाक से खोल के फेंक देता है। इसी वजह से मैं ये वाला नहीं ले देती हूँ, क्योंकि ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आया था और बहुत अच्छा इसका जो क्वालिटी था ना बहुत अच्छा था। तो मैंने सोचा था ले दूँगी, लेकिन इस फिर अपने से मैंने वहीं पर दे, देखी कि सिद्धार्थ अपने से खोल रहा है, तो फिर वो वाला मैंने रहने दिया। और इस टाइप का जो देख रहे हैं यहाँ पर बच्चा का जो स्लीपर है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ये सिद्धार्थ का साइज़ का नहीं आ रहा था, थोड़ा बड़ा साइज़ का आ रहा था, तो इसी वजह से। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स मैं ये वाला देख रही हूँ, क्योंकि यही एक ठीक लगा मुझे कि इसके साथ सॉक्स भी पहनने को बन जाएगा और ये अपने से वो खोलेगा नहीं। और उसके लिए यही यही वाला स्लीपर जो है, जो ये सैंडल टाइप का है, ये उसके लिए कंफर्टेबल भी लगेगा और रहेगा। तो फिर इसको ना अभी कुछ पता नहीं होता है, जैसे कि मैं लाइट वाला जूता दो महीना पहले ही खरीद दिए थे इसे, लेकिन एक उसमें से कहीं ना फेंक दिया, मुझे कहीं नहीं मिला। एक ही उसका मतलब अभी एक ही है तो एक ही को कभी-कभी वो पहनता है। वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, बहुत सुंदर था वो वाला जूता, लेकिन वो ना फेंक दिया एक। तो इसका कोई अभी भरोसा नहीं, कितना भी अच्छा मैं इसको दे दूँ, लेकिन ये पता नहीं एक फेंकेगा या क्या करेगा। तो फिर भी तो बच्चा है, देना ही पड़ेगा। और अभी भी उसके पास दो तीन जोड़ा है, लेकिन ना वो भीगा लेता है। अभी आजकल ना बहुत ज़्यादा पानी छूने लगा है, या तो पीने के नाम पे वो पानी लेता है, अपने हाथों पे नहीं पीता है मुझसे, और फिर वो पानी से भीग जाता है, तो फिर मुझे चेंज करना पड़ता है बार बार। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं अभी बना रही हूँ पनीर का सब्जी, तो फिर सोचिए आप सबके साथ मैंने थोड़ा शेयर भी कर लेती हूँ। और जैसे कि वो ना कल शाम का करीब सात बजे, शाम सात बजे का था जो जब मैं सिद्धार्थ के लिए गई थी चप्पल लेने के लिए। और उसके बाद जो है ये अगले नेक्स्ट दिन दोपहर का टाइम में जब खाना बना रही हूँ ना तब का है। और तो फिर अभी मैं खाना बना रही थी और इस वाला पैकेट वाला जो पनीर है अमूल का, तो ये ना फर्स्ट टाइम ही इन्होंने लाए थे और ये अच्छा था, मतलब खाने में भी अच्छा लगा था। और इसका मतलब इस तरह करके इसका पैकेटिंग था ना, तो काटने में इसका देखिए हर एक पनीर का कितना अच्छे से मैंने काटा है, क्योंकि उसका शेप जो है पहले से ही दिया हुआ था, तो फिर काटने में जो मैं चाकू से आसानी से काट दिए थे और इसका बहुत एक अच्छा सा शेप हुआ था। लेकिन जब मैं हम लोग दुकान से लाते हैं ना, उसमें इतना अच्छे से मतलब छोटा बड़ा हो जाता है। और तो फिर देखिए यहाँ पर मैंने अच्छे से इसे थोड़ा सा फ्राई कर ली हूँ और अभी निकाल लेती हूँ। और मैंने रिफाइन ऑयल से ही बना रही हूँ, घी नहीं डाली हूँ, तो इसमें से रिफाइन ऑयल में भी अच्छे से बन जाता है। तो फिर देखिए ये सारे पनीर को मैं थोड़ा सा फ्राई करके निकाल दी हूँ और यहाँ पर गर्म पानी में डुबो कर रख देती हूँ। और गर्म पानी में डुबो कर मैं रखती हूँ पनीर इसीलिए क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर सॉफ्ट रहता है। जब सब्जी बन के आता है ना तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन जाता है। उसके बाद जो मसाला जैसे बनाती हूँ हर तरह पनीर उसी तरह डाली हूँ, प्याज काट के और लहसुन दी हूँ, अदरक दी हूँ और हरा मिर्च, ये चारों चीज़ को अभी अच्छे से थोड़ा फ्राई कर लेती हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने तीन टमाटर लिया है, ज़्यादा बड़ा साइज़ भी नहीं है, छोटा साइज़ भी नहीं है, मीडियम साइज़ का तीन टमाटर है। उसे भी मैं अभी डालूँगी, लेकिन थोड़ा सा प्याज का कलर जो है चेंज हो गया था, अभी सॉफ्ट हो गया था प्याज। तो फिर उसके बाद टमाटर भी डाल देती हूँ और टमाटर पकने के लिए थोड़ा सा मैंने नमक डाल देती हूँ और ढक ढक कर अभी इसे पका लूँगी। तो फिर इसका पेस्ट बना दूँगी। और यहाँ पर ना देखिए <laughs> दोपहर का टाइम है तो फिर ना धूप मतलब उधर से ना धूप नहीं आता है, वो भी बारंडा टाइप का ही है। और यहाँ पर ये आज आ गए थे तो लेकर आए थे, मतलब घर पर कुछ भी नहीं था, नमकीन सेव जो रहता है सूखी टाइप का, तो वो सब नहीं था, तो ये अभी लेकर आए थे। तो मैं सोची अभी जब तक मसाला पक रहा है तब तक मैं मतलब धीरे ये सब कर लेती हूँ, नहीं तो फिर सिद्धार्थ का हाथ में अगर आएगा तो दांत से प्लास्टिक को काट के पूरे घर में झीट देगा। ये उसका बहुत ज़्यादा मतलब अभी वो दिक्कत कर रहा है, क्योंकि मैं नहीं होता फ्रेंड्स, कभी कभी भुला जाती हूँ, चीज़ें रह जाता है स्लैब पर ही, तो उसका ना हाथ यहाँ तक पहुँचता है, क्योंकि इस वाला किचन का ना स्लैब बहुत नीचे है और इसमें ना खाना बनाने में बहुत ज़्यादा आसानी लगता है, थक मतलब थकान भी नहीं लगता है, रोटी वगैरह बेलने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन इसमें ना सिद्धार्थ का हाथ पहुँच जाता है लगभग आधा तक, तो वो उसका हाथ में जो आए वो उसी को बस मतलब नष्ट कर देता है। तो इसी वजह से मैं सोची साथ ही साथ भर दूंगी, लेकिन एक डब्बा मुझे अभी नहीं मिला, खोजना पड़ेगा। तो सेवई जो है, जो भुना हुआ सेवई रहता है ना, उसे रख देती हूँ। और यहाँ पर देखिए पक गया है लगभग टमाटर, और एकदम भी गलाना नहीं है, बस मतलब पक जाएगा अच्छे से और सॉफ्ट हो जाएगा, तो फिर इसको मैं निकालूंगी।
और इसी तरह करके मैं बनाती हूँ फ्रेंड्स। बहुत मतलब अलग अलग भी बनता है, सब लोग अपने अपने हिसाब से बनाते हैं <laughs> जो जिनको अच्छा लगता है, लेकिन इस तरह से बनाने से भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और <laughs> बनाने का तो तरीका हर जगह हर तरह का होता है, लेकिन सबका टेस्ट भी अच्छा होता है, मतलब अलग अलग जिनको जो पसंद लगता है ना वो उसी तरह का ज़्यादा बनाता है। तो हम लोग ज़्यादातर इसी तरह प्याज मतलब प्याज के साथ टमाटर वगैरह भून के फिर उसे मिक्सी के जार पे पीस देती हूँ। तो इसी में ग्रेवी जो है ना बहुत अच्छा सा गाढ़ा सा और अच्छा सा जो ग्रेवी बनता है। तो फिर इसी को मैं ठंडा हो गया था तो देखिए मिक्सी के जार में अभी पीस लूँगी। और फिर इधर कढ़ाई को मैं धोकर गर्म होने के लिए रख दी थी। यहाँ पर फिर से तेल ली हूँ। और आप लोग बोलते भी हैं फ्रेंड्स कि मैं बहुत कम तेल का यूज करती हूँ, ऐसा नहीं है। कढ़ाई भी बड़ा है और देखिए हमारे घर में मैं जितना सब्जी बनाती हूँ बस दो ही जन का बनाती हूँ, तो उस हिसाब में मेरा तेल काफ़ी रहता है, कम नहीं पड़ता है सब्जी में, क्योंकि तेल ज़्यादा खाना तो ज़्यादा बुद्धिमान का काम नहीं है फ्रेंड्स। कुछ भी चीज़ ज़्यादा खाना ज़रूरत से ज़्यादा वो हानिकारक ही होता है। और फिर तो तेल सब लोग आजकल डॉक्टर भी बोलते हैं तेल जितना हो सके कम यूज करना होता है। और यहाँ पर देखिए तेल गर्म हो गया था तो मैं सारे कढ़ा जो गटा मसाला होता है, दालचीनी, लौंग, इलायची और थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा काला मिर्च सब डाली थी उसमें, और वो सब अच्छे से भून गया था। तो फिर जो मेरा पिसा हुआ मसाला था यहाँ पर टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन वगैरह वो सब भी मैं डाल के अच्छे से भून रही हूँ यहाँ पर।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर सूखा मसाला में मैंने लिया था थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च।
और
और देखिए सब सारे मसाला अच्छे से पक गया है, मेरा तेल भी अलग हो गया है। तो इस टाइम पे मैंने मटर जो आजकल तो आसानी से मार्केट में मिल जाता है, पंद्रह बीस रुपया के जी ही जो कटा मटर आता है, अच्छा मटर वही वाला, तो वही मैं ली थी। और थोड़ा मतलब छिल छिलका छीलने के बाद थोड़ा सा मैं एक दो मिनट तक उबला ली थी ताकि मटर जो है सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि फ्रिज में तो रखने से सॉफ्ट हो जाता है, लेकिन मेरे पास फ्रिज नहीं है तो फिर मैंने थोड़ा सा उबला ली थी। और यहाँ पर मैं सब्जी के अनुसार अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल दी दी हूँ। और उसके बाद देखिए सारे मसाला और अच्छे से मटर के साथ भी मतलब मिक्स हो जाए और पक जाए तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर ढक दूँगी एक आध मिनट के लिए। और फिर इसे ढक ढक कर मैं पकाती हूँ फ्रेंड्स, अच्छे से भूनता है तभी मैं इसमें पानी डालती हूँ, चाहे चाहे कोई भी सब्जी हो। और यहाँ पर देखिए पनीर जो मैंने गर्म पानी में देकर रखी थी ना भिगोने, वो मैं निकाल देती हूँ। और इसमें पनीर में बिल्कुल भी पानी नहीं चूसता है, मतलब खींचता है थोड़ा सा भी नहीं, नहीं तो आप लोग सोचोगे पनीर में कहीं पानी ना ये कर ले, कुछ भी नहीं, मतलब थोड़ा सा भी पानी उसमें नहीं खींचता है। और यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर मैंने ग्रेवी के हिसाब से पानी डाल दी हूँ। ज़्यादा ग्रेवी नहीं बना रही हूँ क्योंकि हम लोग को पता ही है दो ही जन है और ऊपर से जो है हम लोग का थोड़ा मोटा ग्रेवी ही पसंद है, पतला वाला ग्रेवी नहीं पसंद करते हमारे घर में। और यहाँ पर ना जो माखन होता है घर का, मतलब एक दिन का दूध का माखन जो होता है ना, वो मैंने डाल दी हूँ। माखन डालने से इसका कलर बहुत अच्छा आता है, आप देख सकते हैं टेस्ट भी एकदम दो गुना बढ़ जाता है। और लास्ट में थोड़ा सा मैं यहाँ पर गरम मसाला डालती हूँ, बस थोड़ा सा ही। उसके बाद जो है पनीर भी डाल देती हूँ फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए सब कुछ एक साथ थोड़ा सा मैं उबला लूँगी और मतलब थोड़ा सा पका लूँगी दो मिनट, पाँच मिनट तक, और फिर ये हो जाएगा क्योंकि इसमें मैं ज़्यादा पानी भी नहीं डाली हूँ और इतना ग्रेवी ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने जो है पनीर मसाला, शाही पनीर मसाला डाल दी हूँ और बस शाही पनीर का ही मसाला मेरे पास है तो वही थोड़ा सा मैं डाल देती हूँ, इसमें बहुत अच्छा से खुशबू आता है। देखिए यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिए हैं और बस ये जो है मेरा सब्जी बन के तैयार हो गया है। <laughs> देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। और ये अभी जिसके दोपहर के टाइम है तो चावल के साथ हम लोग खा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को मैं ही पेंट करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छा लगा। तो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.